Hello pregnant beautiful ladies, welcome back to my channel and मैं हूं दीपा। दोस्तों आज की वीडियो में हम जानेंगे कि गर्भ में लड़का कौन से और कितने महीने में हलचल करता है। दोस्तों आज के ज़माने में बिना अल्ट्रासाउंड के ये पता नहीं लगाया जा सकता कि गर्भ में लड़का पल रहा है या लड़की पल रही है। लेकिन फ्रेंड्स पहले के ज़माने में लोग बिना अल्ट्रासाउंड के अंदाज़ा लगा लेते थे कि प्रेग्नेंट स्त्री के गर्भ में लड़का है या फिर लड़की है। दोस्तों अक्सर हमारे बड़े बुजुर्गों के द्वारा लगाए गए अंदाजे सही हो जाते हैं, लेकिन फ्रेंड्स इस बात के आधार पर कोई भी निर्णय आप ना लें क्योंकि ये कभी गलत और कभी सही भी हो जाते हैं। तो आज उन्हीं अंदाजों के आधार पर हम जानेंगे कि गर्भ में लड़का कब हलचल करता है, लड़की कब हलचल करती है। लेकिन फ्रेंड्स उससे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपको ये वीडियो पसंद आए या यूज़फुल लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को जरूर हिट करें जिससे हमारी आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। आइए फ्रेंड्स वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों सामान्यतः बच्चे तीन से पाँच महीने में गर्भ में हलचल करना शुरू कर देते हैं, लेकिन कहा जाता है कि यदि गर्भ में लड़का है तो वह देर से हलचल करता है और लड़की है तो गर्भ में जल्दी एक्टिव होने के कारण जल्दी हलचल करना शुरू कर देती है। दोस्तों बड़े बुजुर्गों की मान्यता के अनुसार लड़की तीन से चार महीने के अंदर हलचल करना शुरू कर देती है, लेकिन लड़का चार से छः महीने के अंदर गर्भ में हलचल करना शुरू करता है। दोस्तों बेटा गर्भ में जल्दी एक्टिव नहीं होता, फिर धीरे धीरे वह ज़्यादा एक्टिव हो जाता है। कभी-कभी महिलाओं को शुरुआती दौर में ये हलचल समझ नहीं आती है, उन्हें कभी गैस की प्रॉब्लम समझ में आती है या किसी और चीज़ की आशंका होने पर वो बच्चे की हलचल को समझ नहीं पाते हैं। लेकिन जैसे-जैसे दिन गुजरता जाता है हलचल बढ़ती जाती है और उन्हें समझ में आने लगती है। फ्रेंड्स आप बेबी के हलचल को सुबह के समय या फिर जब भी आप लेटे हुए हों आसानी से समझ सकते हैं। अक्सर बेबी लेटे रहने पर या फिर आपके शांति से बैठे रहने पर, आप किसी भी जगह में सुकून से शांति से बैठे हुए हैं तब आपको ये हलचल महसूस होती है, जिससे आप किसी भी मंथ में समझ सकते हैं या अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये बेबी की किक ही है। तीसरे मंथ के बाद कभी भी आपके बेबी की किक आ सकती है। दोस्तों बेबी की किक आपको 16 वीक से 24 वीक के अंदर तक समझ में आ जानी चाहिए। अगर समझ में नहीं आती है तो फिर 24 वीक के बाद आपको अपने डॉक्टर से मिलना पड़ेगा, उनसे इस बारे में सारी बातें डिस्कस करनी पड़ेंगी। फ्रेंड्स जो ये जेंडर प्रेडिक्शन की बातें होती हैं ये केवल मनोरंजन के लिए सही है। आप इन बातों के आधार पर कोई भी निर्णय ना लें, कोई भी गलत कदम ना उठाएं।
दोस्तों, लिंग की जांच कराना हमारे देश में कानूनन अपराध है। भगवान की इच्छा के आगे कुछ नहीं होता है, इसलिए आप कोई भी गलत कदम बिल्कुल ना उठाएं। बिना अल्ट्रासाउंड आप क्लियरली बिल्कुल नहीं बता सकते, 100% श्योर होके नहीं बता सकते कि आपने गर्भ में बेटा कंसीव किया है या बेटी कंसीव की है। बुजुर्गों के द्वारा बताए गए अनुमान केवल अनुमान होते हैं, वो साइंटिफिकली प्रूव्ड नहीं होते हैं। तो फ्रेंड्स, लोगों की मान्यता को मान्यता तक ही सीमित रखें, इसे केवल मनोरंजन तक ही लें, उसके आगे कोई भी गलत कदम ना उठाएं। बेटा और बेटी दोनों हमारे लिए समान हैं, दोनों ही हमारी संतान हैं और हमें उन्हें समान प्यार और व्यवहार देना चाहिए। कभी भी इनमें कोई भी भेदभाव बिल्कुल ना करें। दोस्तों, उम्मीद है वीडियो में बताई गई जानकारी आपको पसंद आई होगी, यूज़फुल लगी होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। ऐसे ही प्रेगनेंसी डिलीवरी से रिलेटेड जानकारी के लिए हमारे चैनल Deepa soni dot com को सब्सक्राइब करें।